यदे आप किसी चीज को खाने के शौकीन है और वो आपको खाने को मिल जाए तो आप उसे इतनी जल्दी खा लेंगे कि सामने वाला आपको देख कर हैरान होगा कमोबेश ऐसा हर व्यक्ति के साथ होता है हाल ही में सोशल मीडिया पर एक ऐसा मामला सामने आया जिसे सुन कर हैरानी होती है आपको बता दे कि एक शक्स ने ऐसा कारनामा किया कि उसने विश्वर रिकॉर्ड बना दिया सोशल मीडिया पर आजकल कई फूट चैलेंजिस दिखाई देते हैं लोग अक्सर फूट चैलेंजिस लेते हैं और अपनी मन फसंद फेवरिट चीजें कई मिनिट के अंतराल पर खा लेते हैं ऐसा ही एक चैलेंज बिटिन के साउथ लंडन में रहने वाले शक्स ने विश्वर रिकॉर्ड स्थापित किया हम बात कर रहे हैं 34 साल के मैक्स टेंफर्ड की जिन्होंने डेजर्ट के तोर पर थोड़ा बहुत खाय जाने वाले जाफा केक के 88 पीसेज महस तीन मिनिट में खा लिए आप सुनकर भी हैरान हो गए होंगे मगर ये सच है दरसल एक रिपोर्ट के मताबिक उन्होंने इस प्रतियोगिता के लिए सिर्फ एक बार ही प्राक्टिस की थी और वो ऐसा करने में सफल हो गए उन्होंने 40 सेकंड में 20 केक खा लिये थे लेकिन उन्हें 88 केक खाने के उमीद तो खुद से भी नहीं थी 34 साल के मैक्स टेंफर्ड ने अपने इस रिकॉर्ट को बनाने के लिए औसे तन 2 सेकंड में एक जाफा केक खाया और उसे गले से उतारने के लिए वो गरम पानी पीते रहे इस तरह उन्होंने बेहुत तेज रफ़तार में महस 3 मिनिट के अंदर 88 जाफा केक 6 गलास गरम पानी के साथ निकल लिये और वहां मौझूद लोगों को हैरान कर दिया प्रोफेशनल इटर यानि की सिर्फ खाकर पैसे कमाने वाले मैक्स ने इससे पहले फरवरी 2020 में जाफा केक खाने का रिकॉर्ड अटेम्ट किया था तब उन्होंने 180 सेकंड यानि की कुल 3 मिनट में 36 जाफा केक खाये थे लेकिन इस बार उन्होंने 88 केक खा लिये मैक्स टेंफर्ड अकसर खाने के चैलेंज लेते रहते हैं और ऐसी प्रतियों की दाओं में हिस्सा भी लेते हैं उनका अपना यूट्यूब चैनल है जिस पर वो हफ़ते में कई बार खाने के चैलेंज के विडियोस अपलोड करते हैं उन्होंने हाल ही में 5 किलो ग्राम चिकन टिक का मसाला और चावल के साथ 20 चॉकलेट इवेंट कैलेंडर्स खाने का चैलेंज भी लिया था जिसे उन्होंने बखो भी पूरा भी किया था आपको हमारा ये विडियो कैसा लगा आपने विचार हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईए और इस दरीके के अपडेट्स के लिए देखते रहिए अमर उजाला